हरिओम। मैं Samruddha Singh Shinde, मानकापुर नागपुर हिंदी उपासना केंद्र। हमारा परिवार Bapu से 2012 में जुड़ा और परिवार हमारा बिल्कुल छोटा सा है, 3 लोगों का, मेरे पापा मम्मी और मैं, बस हम तीन ही लोग। तो हम तीनों Bapu से 2012 में जुड़े। 2012 से पहले, मतलब Bapu मिलने से पहले हमारी जो जिंदगी थी वो बहुत ही अशांत किस्म की थी। और उसमें खासकर वजह ये थी कि आर्थिक परिस्थिति जो हमारी थी, जो फाइनेंशियल कंडीशन थी, वो ठीक नहीं थी। और वो ठीक ना होने की वजह से घर का माहौल अच्छा नहीं था, घर में अशांति होती थी उस वजह से। और 2003 में, यानी जब मैं 13 साल का था, तब कुछ ऐसी परिस्थितियां बुरी होने की वजह से हमें हमारा घर भी चेंज करना पड़ा। और जैसा कि आर्थिक परिस्थिति बुरी होने से जैसा होता है कि हमारे करीबी रिश्ते, कई सारे करीबी रिश्तेदारों के असली चेहरे हमें दिखाई देते हैं, वही चीज हमारे साथ भी हुई। तो इन सारी चीजों का हम तीनों के ऊपर काफी बुरा असर हुआ। पर्सनली मेरे ऊपर ये असर हुआ कि मैं पढ़ाई में कंसंट्रेट नहीं कर पाता था और पहले मैं अच्छा स्टूडेंट हुआ करता था, लेकिन जब से ये क्राइसिस हमारे जिंदगी में आया तब से मेरा पढ़ाई में परफॉर्मेंस काफी डाउन हो गया था उसकी वजह से। और ऐसे हालातों में अक्सर होता ये है कि जिनके पास Sadguru नहीं है, जिनके पास Bapu नहीं है, वो लोग ऐसी परिस्थितियों में कोई ना कोई एक आधार ढूंढते हैं और अक्सर लोग ऐसे हालातों में किसी ज्योतिषी के पास जाते हैं। तो हमारे साथ भी वही हुआ, हमने भी ज्योतिषियों के पास हम जाते थे, उनसे राय लेते थे। और 2012 में जब Bapu हमको मिले, उससे पहले वो 2012 का समय ऐसा था कि तब मैं अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुका था और चार्टर्ड अकाउंटेंसी यानी सीए की प्रिपरेशन कर रहा था और सीए के एग्जाम्स दे रहा था, लेकिन पास नहीं हो पा रहा था। और क्योंकि सीए करना ही मेरा मेन फोकस था और कई सारे जो मेरे ख्याल से 2 या 3 ज्योतिषियों ने हमको ऐसा बताया भी था कि सीए ही मेरे लिए सही लाइन है और मुझे इसी लाइन में आगे बढ़ना चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंसी की ही पढ़ाई करनी चाहिए। तो इसीलिए मैं मेन फोकस सीए को रख के ग्रेजुएशन को मैंने काफी हद तक नजरअंदाज किया, जिसकी वजह से ग्रेजुएशन में मेरे मार्क्स अच्छे नहीं थे। मैंने सेकेंड डिवीजन में ग्रेजुएशन पास किया और मेन फोकस मेरा सीए था, लेकिन सीए में भी मैं एग्जाम पास नहीं कर पा रहा था। मेरे कुछ 6 या 7 अटेम्प्ट हो गए थे, इसकी वजह से भी एक फ्रस्ट्रेशन बढ़ता जा रहा था। और फिर हुआ ये कि एक तरफ अगर मैं सीए की पढ़ाई कर रहा हूँ बैठ के, जिसकी वजह से मैं नौकरी नहीं कर पा रहा हूँ और कमा नहीं पा रहा हूँ, मेरी उम्र बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से मेरी मम्मी को लगता था कि मैंने सीए ना करके अब नौकरी ढूंढना चाहिए। और वहीं मुझे और मेरे पापा को लगता था कि नहीं, मैंने सीए की ही पढ़ाई को आगे बढ़ाना चाहिए।
तो इसकी वजह से भी हम तीनों में एक मतभेद आ गया, जिसकी वजह से और हमारे बीच झगड़े बढ़ने लगे, अशांति बढ़ने लगी घर में। फिर आखिरकार 2012 में Bapu के मिलने के बाद हमने ये डिसाइड, मैंने कहा कि चलो ठीक है, हम सुचित दादा से जाके मिलेंगे और सुचित दादा से राय लेंगे कि आगे मुझे क्या करना चाहिए जिंदगी में। और मन में मैंने ये ठान लिया था कि सुचित दादा जो बोलेंगे वही फाइनल होगा। तो हम सुचित दादा से गए, सुचित दादा से मिले, उनको मैंने कहा कि मैं ग्रेजुएट तो हूँ लेकिन अभी सीए की पढ़ाई कर रहा हूँ, लेकिन मेरे 6-7 अटेम्प्ट हो गए और मैं एग्जाम क्लियर नहीं कर पा रहा हूँ। तो सुचित दादा के क्लिनिक में उस साइड में दीवार पर एक दत्ता Guru का फोटो होता है। सुचित दादा ने मुझे समझाया कि बेटा, जिंदगी में कई बार ऐसा होता है कि हम किसी चीज को पाना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, लेकिन वो चीज हमारे लिए उचित है या नहीं है, हमारे लिए वो चीज योग्य है या नहीं है, वो चीज हमें मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए, ये सुचित दादा ने कहा कि दत्त Guru डिसाइड करते हैं, ये उनका फैसला होता है। और इसीलिए उन्होंने मुझे कहा कि जब तू सीए नहीं कर पा रहा है तो सीए कोई इकलौती लाइन नहीं बची आगे प्रोफेशन में, इसके अलावा भी और बहुत सारी लाइनें हैं, तुम इसमें अपना वक्त जाया मत करो। और इसलिए सुचित दादा ने कहा कि सीए तुम्हारी लाइन नहीं है, तुम सीए छोड़ो और यहां से वापस जाते साथ तुरंत तुम्हें जो भी नौकरी मिलती है वो ढूंढो, वहां नौकरी करो, चाहे वो कहीं भी हो, किसी पार्टनरशिप फर्म में हो, कंपनी में हो या सोल प्रोप्राइटरी कंसर्न में हो, जहां भी हो तुम नौकरी ढूंढो। अब इससे पहले ज्योतिषियों से जो हमने राय ली थी तो ज्योतिषियों ने कहा था कि सीए ही मेरी लाइन है और मुझे उसी में आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन सुचित दादा ने बिल्कुल इससे विपरीत बात कही कि सीए तुम्हारी लाइन नहीं है। लेकिन क्योंकि सुचित दादा पे, Bapu पे, नंदाई पे पूरा भरोसा था, इसलिए मैंने सुचित दादा के इस वाक्य को ही अपना Guru वाक्य समझकर मैंने उनकी आज्ञा का पालन किया और वापस आकर मैंने सीए की पढ़ाई छोड़ दी और तुरंत जॉब ढूंढना शुरू किया। और Bapu की कृपा से 1-1.5 महीने में मुझे एक लोकल कंपनी में जॉब मिल भी गया और वहां फिर मैं जॉब करता रहा। और 1-1.5 साल जॉब करने के बाद ही मुझे खबर मिली कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस, इस कंपनी का एक नया यूनिट नागपुर में खुला है और वहां वॉक इन इंटरव्यूज चल रहे हैं और उनको प्लेन ग्रेजुएट्स की जरूरत है। ये बात पता चलने पे मैं वहां गया वॉक इन इंटरव्यूज के लिए और Bapu की कृपा से मैं इंटरव्यू देकर सिलेक्ट भी हो गया वहां पर। आज मैं टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में टीसीएस में नौकरी कर रहा हूँ। बहुत अच्छी नौकरी है, कंपनी बहुत अच्छी है, फैसिलिटीज बहुत अच्छी है और ये सब Bapu की कृपा से हुआ है। सीए की मैं पढ़ाई कर रहा था, शायद वो लाइन मेरे लिए सही नहीं थी। क्यों सही नहीं थी ये सिर्फ Bapu ही जानते हैं, सुचित दादा ही जानते हैं, ये हम नहीं जानते। लेकिन मेरे इस अनुभव से मुझे एक बात समझ में आई कि जिसके पास Sadguru है, जिसके पास Bapu है, उसको कभी किसी ज्योतिषी के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ती, उसको कभी अपनी कुंडली निकालने की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि Bapu ये ग्रह नक्षत्र कुंडली इन सबसे ऊपर है। और जब Bapu किसी के जिंदगी में आ जाते हैं, जब किसी के सर पे Bapu का हाथ होता है, तो Bapu खुद आके उसकी कुंडली में बैठ जाते हैं। फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसके ग्रह नक्षत्र क्या कहते हैं, क्या बताते हैं। तो इस अनुभव से मुझे एक ही सीख जो ये मिली कि हम अक्सर जिंदगी में जब हमारा समय अच्छा नहीं चल रहा होता है तो हम किसी को, ज्योतिषी को अपनी कुंडली दिखाते हैं, अपने ग्रह नक्षत्रों के हालात क्या है और उससे मार्गदर्शन लेने की कोशिश करते हैं। लेकिन उन ग्रहों नक्षत्रों से भी ज्यादा हमें उस पर भरोसा रखना चाहिए जिसने इन ग्रहों और नक्षत्रों को बनाया है। हरिओम, श्री राम।